आप लोग कॉमेंट्स करके कह रहेते हैं कि भाया आप साइंस के सभी सब्जेक्ट्स के तो पेपर लाते हो आर्ट्स के कब लाओगे तो आर्ट्स के पेपर भी सभी के आने वाले हैं क्लास 11, 12, pre-board, board और half yearly के सभी पेपर आने वाले हैं इसी कड़ी में आज हम लोग अर्दवार्शिक परिच्छ है, 2023-2024 का बिल्कुल लैट्स समाशास्त्र कच्छा ग्यारा मतलब sociology, sociology समाशास्त्र कच्छा ग्यारा का पेपर लाए हैं, B है इसका court 100 नंबर का पेपर है, समाशास्त्र का ये पेपर समझेंगे कि कैसे प्रशन आते इसको पूरा देखना, वीडियो को लास्ट तक देखना, सभी प्रशन आपके important है, half yearly और yearly एक्जाम के लिए तीन घंटे 15 मिनिट, 100 नंबर का पेपर, प्रारम में 15 मिनिट पेपर को पढ़ने के लिए दे गए हैं, सभी प्रशन अनिवार हैं अब यहां पर ध्यान से समझना आप, इसको ध्यान से समझना है बच्चों प्रशन संक्या एक से दस तक बहुवी कलपी हैं, जिनका केवल सही उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है प्रशने संक्या 11-18 तक अति लगू हैं जिनका उत्तर आपको 25 शब्दों में देना प्रशने संक्या 19-24 तक लगू उत्तर हैं जिनका 50 शब्दों में उत्तर देना 25-27 तक दीर्ग उत्तर हैं जिनका उत्तर 1500 शब्दों में देना प्रश्णों के सामने उनके अंक दिये हुए हैं लिखे हुए हैं जैसे यहां पर यह एक नमबर का प्रश्ण है तो लिखा हुआ है समाज शास्त्र किसका अध्यन करता है अब ये बहु विकल्पी प्रशन है, एक से दस तक देखो, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, उचित अनुचित क्या है, आप बताए, आप आपको ये बताना है, कॉमेंट में बताना है, बच्चों ये पेपर अभी solve नहीं है, पहले मैं आपको इस वीडियो में य किस तरह के प्रशनाते हैं, तो आप ये देखते चलेंगे, समाज की प्रकरती कैसी है, अमूर्थ, मूर्थ, मूर्थ और अमूर्थ, दोनों ये समाज में ना तो मूर्थ और ना अमूर्थ, तो ये बहुव विकल्पी प्रशन है, बिल्कुल साधारण है, आपके subject के according, ये मैकाईवर और पेज ने, सोरोकिन ने, ये ग्रीन ने, इसका comment box में आप उत्तर जरूर बताना, समाज अज के जनक कौन है, काल मौक्स हैं, काल मार्क्स हैं, ये गूरिये, ये अगस्त कॉम्टे ये दुर्खीम, बेहत साधारण प्रशन है, इसमें कुछ आपको नहीं कर ना होगा, आपको पढ़ाया जरूर गया होगा, समाज अज के जनक का जन्म किस सन में हुआ था, अब सन बताना है, चार सन दिये, 89, 88, 1789, 1798, कौन सा प्रात्निक समू है, छात्र संग, पडो, सिनेमा घर या बाजार, इसके बाद अन्ता समू के विपरीज समू को क्या कहते हैं, दुतियक समू, प्रात्निक समू, वाग समू या क्रीडा समू, चलो, नेक्स पेच पे चलते हैं, देखते हैं कि कौन से प्रशन पूछे गए हैं, अब यहाँ पर आप दियान से देखना है, आपको अगला प्रशन है, जाती एक बंदवर्ग है या कथन किसका है, जात प्रथा, प्रंपरा, या जनरीथियां, आप चारिक साधन क्या है, ठीक है, सामाजिक नियंतिरन का, तो कानून होना चाहिए, बाकी आपने पढ़ा है, आप इसको सही से करेंगे, बाकी सॉल्यूशन इसका हम लाएंगे, पूरे पेपर का सॉल्यूशन भी आएगा, परिस्थिति का प्रकार्या स्वरूप कैसा है प्रदत प्रस्थिति अर्जित प्रस्थिति एक या दोनों या इन में से कोई नहीं अब अतिलग उत्तर ये प्रशन है जिनका उत्तर आपको ग्यारा से अठारा तक जिनका उत्तर आपको पच्चीश शब्दों में देना है समा समाज में सयोग एवं संगर्ष दोनों पाए जाते हैं संगर्ष और सयोग दोनों पाए जाते हैं बताईए कि विध्यान के प्रमुक तत्य कौन से सामाजिक समूह से क्या मतलब होता है सामाजिक समूह का क्या आशे है जाती तथा वर्ग में दो अंतर बताईए कि जाती क्या है और वर्ग क्या है इसमें दो अंतर आप इस तरह से डिवाइड करके लिखेंगे इसके बाद अंता समूह से क्या आशे है हर एक प्रश्ण यहाँ पर 11 से 18 तक 3 नंबर का है चलो आगे देखते हैं लगूतरी प्रश्ण जिनका उत्तर आपको 50 शब्दों में देना है कितने शब्दों में देना है? 50 शब्दों में इनका उत्तर देना है तो क्या है पहला प्रशन समाज एवं एक समाज में अंतर इसपश्ट कीजिए समाज एवं एक समाज में अंतर समाज शास्त्र के स्वरूपवादी संपरदाय की विवेचना कीजिए समाज शास्त्र के स्वरूपवादी संपरदाय की विवेचना कीजिए इसके पास समाश शास्त्र और अर्थ शास्त्र के मद्दे संबंद लिखिए समाश शास्त्र और अर्थ शास्त्र के बीच में क्या relation होता है यह आपको समझाना है छे नंबर का है हर प्रशन अच्छे से आप लिखना एक से डेड़ पेज में समझाते हुए हर एक प्रशन को नए पेश से चालू करना तो ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि 50 शब्दों में ये प्रशन का उत्तर देना है समाश शास्त के भी समंध लिखना है प्रात्मिक समू किसे कहते हैं के बाद अगला प्रशन कहता है कि जाती की प्रमुक विशेशता है बताईए जाती एवं वर्ग क्या होता है इसमें अंतर बताईए कि जाती और वर्ग में अंतर और एक बड़ा प्रशन भी पूछा गया है जाती और वर्ग में अंतर तो जाती और वर्ग के बारे में जरूर जरूर पढ़ना है अब ये विस्तरत उत्तर ये प्रशन है जिनका उत्तर आपको डेड़ से शब्दों में देना है पहला समाज किसे कहते हैं इसकी विशेष्टाइं लिकिए हाफ यरली पेपर है बिल्कुल आपकी सिलेबस के कॉर्डिंग हाफ यरली के काबिल ही ये विशेष्टाइं बताईए कि समाज के स्तरी करण की क्या-क्या विशेष्टाइं होती हैं प्रात्मिक समुह का अर्थ इस्पष्ट कीजिए तता परिभाशा निर्दारित कीजिए नहीं आता ये वाला 26 प्रेशन नहीं आता तो अथवा में एक विकल्प है आप यह वाला भी कर सकते हो कौन सा सामाजिक वर्ग का अर्थ क्या है उसकी परिभाशा है उनकी प्रमुक विशेष्टाओं का उलेख कीजिए सामाजिक वर्ग का अर्थ परिभाशाएं और उनकी प्रमुक विशेष्टाओं का उलेख करो प्रशन संक्या 27 अंतिम प्रशन है कि प्रस्थिती से आप क्या समझते हैं इसके प्रकार कौन कौन से हैं अब प्रस्थिती के बारे में नहीं आता तो आपचारिक और अनापचारिक सामाजिक नियंतरण किसे कहते हैं इनमें अंतर इसपष्ट करते हुए प्रमुक साधनों का उलेख कीजिए कि सामाजिक नियंतरण के आपचारिक साधन कौन से है अनापचारिक साधन कौन से है इनका जो साधन है आपचारिक और अनापचारिक इनका उल्लेकन है तो कुल 3 प्रशन, 10 नमबर के हैं, दिये 6 हैं, क्योंकि हर एक प्रशन अत्वा में 6 प्रशन हैं, लेकिन करना 3 हैं, एक-एक विकल्प दिया गए हैं, जिससे आप सही से सौल्व कर पौँ, 30 नमबर के ये प्रशन बनेंगे, लॉंग वाले, बाकी यहाँ पर 6 प्रशन, 6 प्रशन है जिनमें एक विकल्ब छाट कर आपको अपनी कॉपी में लिखना है सही विकल्ब चुनकर तो काफी साधारान और सिंपल पेपर है अच्छे से आप सौल्व कर सकते हैं इसका पीडिएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्र पारी के लिए जुड़े रहो एक्जाम सिदे मैंसी यूट्यूब चैनल के साथ यहां पर आपको टिप्स ट्रिक्स त्यूटोरिल्स अभी कुछ लगातार मिलता रहेगा तैंक्स वाचिंग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तिल देन अच्छा सा कॉमेंट जरूर लिखना थैंक्यू एंड बाई बाई